Welcome to Lily artist fabric works. ये hand painted suit design की वीडियो है। आज मैं आपको बताऊंगी suit design, suit painting की सारी डिटेल स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगी, तो मेक श्योर कि आप वीडियो को कंप्लीट वॉच करें। इस suit painting को मैं थ्री पार्ट्स में दिखाऊंगी, वन बाय वन, क्योंकि ये डिज़ाइन बहुत ही ब्यूटीफुल और यूनिक है और इसके सारे ही फ्लावर बहुत ही ब्यूटीफुल हैं और शेड जो है सबका वो शेप अलग है, इसलिए शेड भी अलग है। तो मैं चाहती हूँ कि आप सारी डिटेल देखें ताकि आपको बनाने में बहुत आसानी हो। वीडियो को छोटा करने के लिए मैं बहुत सारे स्टेप्स कट कर देती हूँ, लेकिन अब आप लोगों ने बिगनर्स कोर्स के बाद पेंटिंग बहुत सीख ली है, अब आपको पेंटिंग आती है, तो इसलिए मैं चाहती हूँ कि आप सारे स्टेप्स को देखें ताकि आपको डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल के फ्लावर को पेंट करना आए। पहले आप लोगों को उतनी एडवांस लेवल की नहीं आती थी, इसलिए भी मैं कट कर देती थी कि हो सकता है आप लोग कंफ्यूज हो जाएंगे, लेकिन मेरे जो सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने सीखा है अब वो बहुत ही टैलेंटेड है, तो मैं चाहती हूँ कि आप सारे स्टेप देखें ताकि आपको कोई भी परेशानी ना हो। और अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आगे भी आप ऐसे ही ब्यूटीफुल और प्यारी डिज़ाइन और स्टेप्स देख सकें और फैब्रिक पेंटिंग आसानी से सीख सकें। आपके जो भी क्वेश्चन है वो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, जैसे कि अगर आपको लग रहा होगा कि ये डिज़ाइन पे वाइट बेस क्या लगा हुआ है, कि ये पेंट है या कुछ और है, ये सारी चीज़ें मैं पहले भी वीडियोस में बता चुकी हूँ, लेकिन अगर आप चैनल पे नए हैं तो आपको परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये suit painting मैं पार्ट वाइज बताऊंगी, part one, part two, part three ऐसे करके। तो मैं पार्ट टू में आपको सारे एक्सप्लेन करूंगी और करके भी दिखाऊंगी कि कैसे आपको वाइट बेस लगाना है, कितना प्रोपोर्शन में क्या चीज़ मिक्स करनी है। मैं पार्ट वन में इसलिए फ्लावर वो डाल रही हूँ ताकि आप लोगों को पता चल जाए कि पार्ट टू जो है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है डिटेल्स के लिए, आपको जितनी भी इंपॉर्टेंट डिटेल है। और पार्ट टू में जो आपके क्वेश्चन रहेंगे पार्ट वन के, उसका भी आंसर मैं इजीली दे सकती हूँ। अभी क्या है कि आपको जो चीज़ें नहीं पता है वो मुझे नहीं पता कि आपको क्या चीज़ें नहीं पता है, तो अगर आप कमेंट में लिख देंगे तो मैं उसका आंसर पार्ट टू में दूंगी। और मैं पार्ट टू तभी डालूंगी, आप इसको पहले कंप्लीट वॉच करें, क्योंकि अगर आप लोग कंप्लीट कितना वॉच करते हैं ये तो मुझे पता चल जाता है, तो अच्छा रिस्पॉन्स आएगा। अगर आप लोग कंप्लीट वॉच करेंगे तो वीडियो को मेरे अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है, तो ये एक तरीके से हमारे चैनल को ग्रो करने में हेल्प करता है। तो इस तरीके से आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं कि आप मेरी वीडियो शेयर कर सकते हैं और इसको कंप्लीट वॉच कर सकते हैं। तो अगर आप इसको कंप्लीट वॉच करेंगे और शेयर करेंगे, उतनी ही जल्दी मैं पार्ट टू डालूंगी और पार्ट टू में आपके सारे क्वेश्चंस का आंसर भी दूंगी, जैसे कि ब्रश क्या है, कलर कौन सा है, बेस मैंने क्या लगाया है।
कपड़ा कौन सा है, ये सारी चीज़ें मैं पार्ट टू में आंसर दूँगी। देखिए यहाँ पे मैंने ब्रश वॉश किया था और उसमें ज़्यादा थोड़ा वाटर रह गया और फिर मैंने जब कलर अप्लाई किया, देखिए कैसे स्प्रेड हो रहा है। तो ज़रूरी नहीं कि हर क्लॉथ पे ये स्प्रेड हो, ये ये फैब्रिक के मटेरियल पे भी डिपेंड करता है। ज़्यादातर जो सिंथेटिक क्लॉथ होते हैं उस पर बिल्कुल थोड़ा सा भी ज़्यादा एक्सेस वाटर हुआ तो वो स्प्रेड बहुत जल्दी हो जाता है। इसीलिए मैं बिगनर्स को कभी भी सिंथेटिक क्लॉथ पे पेंट करना रिकमेंड नहीं करती हूँ, कॉटन पे करती हूँ, क्योंकि कॉटन जो कॉटन बेस्ड फैब्रिक होते हैं वो वाटर को एब्जॉर्ब अच्छे से कर लेते हैं, तो आप उस पर सीख सकते हैं, कलर को हैंडल कर सकते हैं और आपको आसानी होगी। उस पर ज़्यादा अच्छा सा वो कहते हैं ना खिल के लुक भी आता है। इसलिए मैं आपको, अगर आप बिगनर्स हैं तो रिकमेंड करती हूँ कि आप वाइट क्लॉथ और वो कॉटन क्लॉथ यूज़ करिए। वाइट पे जो पेंटिंग आपकी बहुत अच्छी सी दिखती है तो आपको भी एक मोटिवेशन मिलेगा कि हाँ आप इतने इतना अच्छा पेंट किया तो चलिए नेक्स्ट डिज़ाइन पेंट करते हैं। और अगर आप फैब्रिक पेंटिंग आपके लिए एकदम न्यू है, आप नहीं जानते कि कैसे करना है, क्योंकि बहुत लोगों को ये भी होता है कि क्या हम वॉश कर देंगे फैब्रिक को तो हमारा पेंट धुल जाएगा। नहीं, ऐसा नहीं होगा, वो धुलेगा नहीं, वो पार्शियली परमानेंट ही होता है। वो धीरे धीरे अगर आपने उसकी अच्छी केयर नहीं की या जो भी फैब्रिक है या पेंट में कोई इशू है तो वो धीरे धीरे करके फेड होता है। जैसे कि हम न्यू क्लॉथ लाते हैं और वो फिर पुराना हो जाता है, वैसे होता है। लेकिन ये नहीं है कि आपने वॉश किया और वो पूरा धुल जाएगा, ऐसा नहीं होता है। तो अगर आप फैब्रिक पेंटिंग में एकदम न्यू है ना, तो आप बिगनर सीरीज़ मैंने बना रखी है स्टेप वन से, आप वो वॉच करिए, आपको बहुत आसानी से फैब्रिक पेंटिंग आ जाएगी। मैंने उसमें सारे डिटेल शो किए हैं। आप लोग चैनल को विज़िट करें, प्लेलिस्ट सेक्शन में जाएंगे, वहाँ आपको सारी वीडियोस डिटेल और स्टेप बाय स्टेप मिल जाएगी। उसमें डिफरेंट कैटेगरी भी है, bedsheet, suit painting, flower, pillow cover, मेज़ पोश, डिफरेंट डिफरेंट टाइप की वेराइटीज़ है, तो जो आपको चाहिए वहाँ से आप वो देख सकते हैं। और आप अपना प्रैक्टिस वर्क जो आपने मेरे चैनल से पेंटिंग सीखी है वो मुझे इंस्टाग्राम या फेसबुक पे शेयर कर सकते हैं, तो मैं उसको अपने स्टोरी पे, हाइलाइट्स पे, यूट्यूब की कम्युनिटी पोस्ट पे एक्सेट्रा पे शेयर करती हूँ। तो लोगों को भी मोटिवेशन मिलता है ताकि वो भी सीखें और प्रैक्टिस करें, और आपकी भी जो गलतियाँ होती हैं उसको मैं अगर टाइम रहता है तो करेक्शन कर देती हूँ। और कभी-कभी आपने अगर मुझे अपना वर्क शेयर किया और मैंने अभी तक सीन नहीं किया तो क्या होता है कि ज़्यादा मैसेज होने की वजह से आपका जो मैसेज है वो मुझे दिखता ही नहीं है, बहुत ज़्यादा मैसेज होने की वजह से। तो आप सिंपली मेरी किसी भी इंस्टाग्राम पोस्ट पे कमेंट कर सकते हैं, तो वहाँ से मैं ईज़िली आपका जो वर्क है वो देख लूँगी और उसको शेयर भी कर सकती हूँ।
यहाँ पे मैं आपके लिए एक पॉइंट जो है स्पेशली मेंशन करना चाहती हूँ। जब भी आप पेंटिंग सीख रहे हैं, अगर मेरी वीडियोस देख रहे हैं और वीडियोस से आप पेंटिंग सीख रहे हैं तो प्लीज़ प्लीज़ जो आप फ्लावर पेंट कर रहे हैं उसका वो जो वीडियो वो साथ में चलाएं, एक एक पेटल देखें और फिर प्रैक्टिस करें। तो इससे जो आपकी मिस्टेक के चांसेस हैं वो बहुत मिनिमाइज़ हो जाते हैं। कभी-कभी क्या होता है कि आपने किसी गलत स्टेप को इतना प्रैक्टिस कर लिया होता है कि आपको फिर उसको इम्प्रूव करने में बहुत ही मतलब आपको बहुत मुश्किल आती है, क्योंकि कुछ सब्सक्राइबर हैं उन्होंने शुरू में एक दो मिस्टेक कर ली है और अब वो बहुत अच्छा पेंट कर रहे हैं, लेकिन फिर बार-बार उनके वर्क में वही प्रॉब्लम आ रही है। तो आप कोशिश करें कि आप स्टार्टिंग से सही प्रैक्टिस करें। प्रैक्टिस करना है, सही प्रैक्टिस करना है, ताकि आप आगे जाके एडवांस लेवल की पेंटिंग ईज़िली कर सकें, वरना आपको आगे बहुत प्रॉब्लम आएगी, क्योंकि आपका जो बेस है वही आपने गलत सीख लिया है। तो ये बात को आपको अपने दिमाग में रखना है। ये मैं स्पेशली मेंशन करना चाहती थी और मैं भूल जाती थी, आज मैंने कर दिया है। आपके फ्रेंड्स या फैमिली में जिसको भी पेंटिंग पसंद है या वो पेंटिंग में इंटरेस्टेड है, आप उसके साथ मेरी वीडियो ज़रूर शेयर करें। और अगर वो लोग कोई भी suit painting में इंटरेस्टेड है तो उसके साथ आप शेयर कर सकते हैं, ताकि उनकी जो भी प्रॉब्लम है वो कमेंट में लिखें और मैं पार्ट टू में उसका आंसर दे पाऊँ। क्योंकि हो सकता है सही टाइम पे उनके पास ये वीडियो ना पहुँचे और मैं पार्ट टू डाल दूँ और उनके क्वेश्चन वैसे ही रह जाएँ, इसलिए आप उनके साथ शेयर ज़रूर कर दें। क्यों मैं चाहती हूँ कि जितना भी ज़्यादा मैं आंसर दे पाऊँ पार्ट टू में उतना ही अच्छा होगा आप लोगों के लिए, क्योंकि आपको अंडरस्टैंडिंग में इजी हो जाएगा। तो आप इसको शेयर करें ताकि सबके पास पहुँच जाए और जब मैं पार्ट टू डालूँ तो सब सबका आंसर मिल जाए। ये सूट डिज़ाइन मैंने थोड़ी डिफरेंट स्टाइल से इसको अरेंज किया है और डिज़ाइन भी मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि मैं हर वीडियो में आपको कुछ न्यू और यूनिक दिखा सकूँ, क्योंकि आप मुझे सपोर्ट करते हैं, आप इतना मोटिवेट करते हैं, इतना अच्छा कमेंट लिखते हैं, तो मैं भी चाहती हूँ कि मैं अपनी तरफ से हमेशा आपको कुछ नया, यूनिक और ब्यूटीफुल सिखा सकूँ। तो इसमें मैंने थोड़े अलग स्टाइल से suit painting की है और डिज़ाइन को अरेंज किया है। डिज़ाइन को बनाने में बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है, बहुत ज़्यादा दिमाग खर्च हुआ है, क्योंकि मैं सोच रही थी कि कुछ अलग भी हो जाए और ज़्यादा टफ भी ना हो लेकिन ज़्यादा सिंपल भी ना हो। तो इसलिए अगर आपको मेरा हार्डवर्क पसंद आता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। लाइक काउंट मेरे लिए मोटिवेशन के तौर पे काम करता है कि कितने लोगों को मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं। और I am sure जब मैं इसका फुल लुक डालूँगी तो आपको ये वीडियो और इसके design जो है वो बहुत पसंद आएगी। मैंने बहुत ही design, बहुत ही मेहनत से ये design की है।
लोग पूछते हैं कि आप डिज़ाइन कहाँ से बनाती हैं, ये मेरी पर्सनल डिज़ाइन होती है, मैं खुद डिज़ाइन करती हूँ। और आपसे एक रिक्वेस्ट भी है क्योंकि मेरे डिज़ाइन बहुत ज़्यादा चीट हो जाती हैं, तो कुछ लोगों तो लोग हैं जो मुझे शेयर कर देते हैं जब उनको दिखता है कि आपकी डिज़ाइन चीट हुई है। तो मैं आपसे भी यही रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आपको कहीं मेरा वर्क कॉपी पेस्ट दिखता है तो आप वो मेरे साथ ज़रूर शेयर करें, क्योंकि ये कम्युनिटी गाइडलाइंस के ख़िलाफ़ है, ये अलाउड नहीं है इस प्लेटफॉर्म पे कि आप किसी का वर्क चीट करें। तो आप इस तरीके से मुझे सपोर्ट कर सकते हैं, क्योंकि इतनी मेहनत के बाद जब आपका वर्क चीट हो जाता है तो बहुत ही बुरा लगता है, बहुत ही अजीब फील होता है। और कोई सामने जो आप जिसने आपका वर्क चीट किया वो आपका नाम भी नहीं लेता है, वो क्रेडिट जो बोलते हैं ना, क्रेडिट देना, उन्होंने एक वर्ड भी ये नहीं लिखा कि हाँ मैंने किसी की डिज़ाइन ली है। कॉपी पेस्ट कर देना और ख़ुद से डिज़ाइन करना। क्योंकि आप देखते हैं मैं कभी भी बैक टू बैक वीडियोस नहीं डालती हूँ, क्योंकि डिज़ाइन बनाने में टाइम लगता है, इंस्पिरेशन आती है, आप उसको रफ़ वर्क करते हैं, फेयर करते हैं, अरेंज करते हैं, डिज़ाइन करते हैं, शूट करते हैं, डालते हैं, बहुत मेहनत लगती है एक वीडियो को अच्छे से प्रेजेंट करने में। और फिर जब वो कॉपी पेस्ट हो जाती है तो सच में बहुत बुरा लगता है। कभी-कभी तो एकदम ही एनर्जी ड्रेन हो जाती है कि क्या फ़ायदा नहीं करते हैं। फिर आप लोगों के अच्छे अच्छे कमेंट देख के कि नहीं कुछ लोग सीख रहे हैं तो उसको मैं बीच में नहीं छोड़ सकती। लेकिन आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है कि मुझे सपोर्ट करें और जो भी ऐसा कर रहे हैं वहाँ प्लीज़ आप लोग लिखें, क्योंकि अब मैं बहुत परेशान हो चुकी हूँ इस चीज़ों से। रोज़ पर डे कोई ना कहीं ना कहीं मैं कॉपी पेस्ट देखती हूँ। तो अब मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ कि आप प्लीज़ उनके वहाँ पे आप लिखें कि किसके डिज़ाइन है और ये ऐसा ना करें, क्योंकि ये प्लेटफॉर्म है, सही बात है। आप अगर एक आर्टिस्ट हैं तो आप अपना क्रिएशन दिखाइए, आप कॉपी पेस्ट कर रहे हैं तो आप उसमें ये भी लिखिए, आप क्रेडिट भी नहीं देना चाहते हैं, तो ये तो कोई भी फेयर कंपटीशन नहीं हुआ ना। और इसी सारे रीज़न की वजह से अब मैं कोई भी डिज़ाइन कहीं पे भी प्रोवाइड नहीं करती हूँ। जित जो भी मैंने पहले वीडियो में कभी कहा होगा कि मैं आपको इंस्टाग्राम पे या यहाँ वहाँ भी डिज़ाइन पहले प्रोवाइड करती थी, वो भी फ्री में, आज मैं वो सारी बातों को वो कॉन्ट्राडिक्ट कर रही हूँ कि मैं किसी भी तरीके के डिज़ाइन प्रोवाइड नहीं करती हूँ। अगर मैंने पहले कहा है तो वो अब वैलिड नहीं है, अब मैं नहीं दे सकती ना, मुझे नहीं पता कि कौन आ, उसका कॉपी पेस्ट करेगा या क्या करेगा। तो किसी भी तरह की डिज़ाइन मेरी तरफ से आपको अवेलेबल अब नहीं हो सकती, यही रीज़न है, क्योंकि लोगों ने पहले डिज़ाइन लिया और फिर बाद में मुझे धोखा दिया। ये बात मैं काफ़ी दिनों से आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती थी और एक वीडियो में मैंने कहा भी था, लेकिन मैं बोली कि क्या ज़रूरत है, छोड़ो जाने दो, अच्छा नहीं अच्छा नहीं साउंड होता ना कि कोई आगे से ऐसी बातें कर रहा है, ठीक है सुनने में अच्छा नहीं लगता, लेकिन आज मैंने शेयर कर दिया है।
I don't know क्यों किया है, बट मैं शेयर करना चाहती थी काफ़ी दिनों से, तो आज मैंने शेयर कर दिया है। क्योंकि फैब्रिक पेंटिंग के इस चैनल और इस जर्नी में आप लोग एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट पार्ट हैं। मैं आपको सिखाती हूँ और आप बहुत ही अच्छे से सीखते हैं। तो ये फिफ्टी फिफ्टी का है, ये चैनल हमारा है, ये हमसे और आपसे मिल के चल रहा है। तो आपको ये बात जानना बहुत ज़रूरी था और मुझे आपके सपोर्ट की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और हम सेकेंड पार्ट में न्यू एनर्जी के साथ मिलेंगे, बहुत ही हाई एनर्जी के साथ, और हम अच्छे से सीखेंगे। इस डिज़ाइन का सारा फ्लावर हम लोग स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे, कुछ भी स्किप नहीं करेंगे। और फिर मैं आपको लास्ट में फुल फुल लुक दिखाऊंगी। ये आपके लिए एक सरप्राइज़ भी है क्योंकि अभी आपने हाफ लुक देखा है तो आपको लग रहा होगा कि ये कैसा है। तो इस सरप्राइज़ को हम पार्ट थ्री में रिवील करेंगे या पार्ट पार्ट थ्री में करते हैं, हम सारा फ्लावर देखेंगे ताकि आपको सारी शेडिंग आ जाए। और ये मुझे बहुत ही अच्छा लग रहा था तो मैं कुछ भी इसका स्किप नहीं करना चाहती ताकि मैं बाद में ख़ुद भी देख सकूँ इसको। अपनी पेंटिंग को बाद में देखना बहुत अच्छा फील होता है। आप लोग भी कभी रिकॉर्ड करके रखिएगा और देखिएगा, आपको बहुत अच्छा फील होगा। तो ये वीडियो देखते हुए आपको suit painting के बारे में जितना भी कोई क्वेश्चन आया आप कमेंट में लिख दीजिए। और आप जो मैं आपको कॉपी पेस्ट वाली प्रॉब्लम बता रही हूँ इसका आपके पास कोई सॉल्यूशन हो तो वो भी आप लिख दीजिए, इसकी मुझे ज़रूरत है। और जिसके साथ शेयर करना है जल्दी जल्दी शेयर कर दीजिए ताकि सारे लोगों को पता चल जाए और हम लोग पार्ट टू में डिस्कस करेंगे। मैं देखूंगी, मैं इंस्टाग्राम पे भी स्टोरी लगा दूंगी ताकि हम लोग वहाँ से भी क्वेश्चन ले सकें, तो उसमें हम लोग मेजर पार्ट कवर कर लेंगे, तो आप लोगों का कन्फ्यूजन कन्फ्यूज़न जो है ईज़िली दूर हो जाएगा। और आपको suit painting की और वीडियोस देखनी है तो प्लेलिस्ट विज़िट करें। suit painting के दो तीन वीडियो बहुत ही बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियोस हैं और बेडशीट है, पिलो कवर है, तो आप वो वीडियो देखें और या तो ये चारों वीडियो देख लें। बाय।